हेलो फ्रेंड्स जानकी रुसोई में आपका स्वागत है बिना जंजट के टेस्टी खाना बनाना है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और वो भी बिल्कुल फ्री में प्लीज वीडियो को लाइक भी जरूर करें दोस्तों आज हम बनाएंगे अर्बी की बहुत ही जादा टेस्टी और कुरकरी सब्जी जो इतनी असानी से बनती है कि आप एक बार इस रेसिपी को ट्राइ करेंगे तो हमेशा इसी रेसिपी से बनाएंगे ये बहुत ही जल्दी बन कर तेयार हो जाती है और बनाने में बहु इसको काटने में हाथों में खुझली लगती है तो इसके लिए पहले मैं एक चमर सर्सों का तेल अच्छे से हाथों में लगा लूँगी सारी उंगलियों में सब जगे अच्छे से सर्सों का तेल लगा लीजे और चाकू पर भी लगा लीजे फिर इसको हम छीलेंगे आप चाहें तो इसको पीलर से भी छील सकते हैं मगर पीलर से इसका छील का थोड़ा मोटा मोटा निकलता है तो इसलिए मैं इसे चाकू से ही छील रही हूँ देखिए जिस तरीके से मैंने यहां इसे चील लिया है इसी तरीके से सारी अर्बियों को अच्छे से चील लीजी अब मैं सारी अर्बियों को चील के रख लूँगी इनको मैंने 1x4 में काट कर लिया है एर्बी से बहुत सारे लोगों को एलर्जी हो जाती है क्योंकि इसके इंदर बहुत काटे होते हैं इसलिए मैंने इसके इंदर एक चमबज नमख मिलाके अलग रख दिया है ताकि वो सब खतम हो जाएं फिर इनको अच्छे से धो लीजे और धो के थोड़ा सुखा के इन्हें सरसो के तेल में फ्राई कर लीजे जैसे मैं इनको फ्राई कर रही हूँ फ्राई करने में थोड़ा तेल ज्यादा लगा है तो इसलिए जो एक्स्ट्रा ओयल है उसको हम अलग निकालके रख लेंगे चोटा चोटा काट लिया और चार लेसं की कलियां भी हैं और साथ में एक हरी मेज को भी बारेक टुकड़ों में काट लिया है इन सबको आपा से मिलाके गोल्डन ब्राउन करने तक भून लिजे अजवायन डालने को बिल्कुल मत भूलेगा क्योंकि अजवायन इसके अंदर सबसे ज्यादा अच्छी लगती है आदा चमच हल्दी, डेट चमच पिसा धनिया, आदा चमच लाल मेच और चताई चमच देगी मेच, आदा चमच भूना जीरा मसाला और थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाली है अब इसमें चार चमच देई डालके अच्छे से भून लीजे, जब तक इसमें से तेल ना निकल आए फिर इसके अंदर सारी अर्भी डाल लीजे और नमक स्वादन सार डालिएगा अर्भी को तो हमने पहले से ही फ्राई कर लिया था इसको आदा कप पानी और डालके अच्छे से मसाले को हर अर्भी के उपर लपेट लीजे फिर इसको ढखके रख दीजे पांच मिनट के लिए अब हम फ्लेम को स्लो ही रखेंगे देखिए सबजी अब हमारी बनकर त्यार हो गई है बाहर से कितनी क्रिस्पी है और अंदर से कितनी सौफ्ट है फ्लेवर बढ़ाने के लिए इसके अंदर हम आदा चमच आमचूर और चोथाई चमच गरम मसाला डालेंगे आप इस कुरकुरी और टेस्टी रेसिपी को जरूर बनाएगा और कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये कैसी लगी वीडियो का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मेरा मोटिवेशन बढ़ाना ना भूलें